हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लाई हूँ लंच और डिनर में बनने वाली एक बहुत ही सिंपल तरीके से सुपर डिलीशियस डिश। अगर आपने इस अकेले डिश को बना लिया तो आपको ना सब्जी बनानी पड़ेगी अलग से, ना ही दाल। ये दोनों को कंप्लीट करती है, बहुत टेस्टी होती है और ये बहुत हेल्दी भी होती है। आप सिर्फ 15 से 20 मिनट में लंच या डिनर तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लेना है हरी मूंग, यानी साबुत जो हरी मूंग होती है उसे आपको लेना है। इसमें बहुत सारे न्यूट्रिशन पाए जाते हैं और फाइबर पाए जाते हैं और डॉक्टर भी रिकमेंड करते हैं इसे कंज्यूम करने के लिए। तो सबसे पहले आपको इसे अच्छी तरह से वॉश करना होगा। दो से तीन पानी अच्छी तरह से इसको साफ़ कर लीजिए और इसके बाद इसे हम ब्लांच करेंगे। यहाँ पर मैं इसे भिगो नहीं रही हूँ, सोक नहीं कर रही हूँ, इसे फटाफट इंस्टेंट बनाना मैं बता रही हूँ। इस तरीके से आप बनाएंगे तो ये जो आपकी डिश है बहुत टेस्टी बनेगी। देखिए अच्छी तरह से वॉश हो गया है। अब इसे हम प्रेशर कुकर में डाल देंगे। तो हाफ कप ये मूंग है तो यहाँ पर एक से डेढ़ कप पानी डाल दीजिए। इसमें आधा छोटा चम्मच आप नमक डाल दीजिए, क्योंकि इसे हम ब्लांच कर रहे हैं तो नमक सिर्फ हम ब्लांच करने के लिए डालेंगे और बाद में डिस्कार्ड कर देंगे। एक हाई फ्लेम पर विजिल आने दीजिए। तुरंत गैस को बंद करें और इसका प्रेशर निकाल कर इसका जो पानी है हम इसे ड्रेन आउट कर देंगे। जब आप इसको देखेंगे जो मूंग है गला नहीं है, हाथ में लेके देखिए, चेक करिए तो सिर्फ इसका जो छिलका है वही सॉफ्ट हुआ है, दाल बिल्कुल नहीं गलेगा। और इसमें जो स्मेल होती है ना मूंग में, वो निकल जाता है। और ये बहुत हेल्दी तरीका है बनाने का मूंग का ये दाल या सब्जी, जो भी आप इसको बोल सकते हैं। ये जो पानी है इसे डिस्कार्ड कर देना है। अब यहाँ पर लेना है दो हरी मिर्ची, तीन से चार लहसुन की कलियाँ, मोटी हैं तो मैंने तीन ही ली हैं, छोटी हैं तो ज़्यादा ले सकते हैं। एक मीडियम साइज़ का प्याज, दो मीडियम साइज़ के टमाटर, ये देसी टमाटर है, स्वाद में खट्टे हैं, इन्हें हम बारीक आपको काट कर रख लेना है। इसके बाद सेम प्रेशर कुकर का इस्तेमाल करना है। दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालिए या फिर देसी घी में आप बना सकते हैं। आधा छोटा चम्मच जीरा डाल दें और आधा छोटा चम्मच इसमें हींग डालना है। फिर बारीक कटा हुआ लहसुन डाल दीजिए और इसे फ्राई होने दीजिए। जब लहसुन आपका हल्का ब्राउन कलर आ जाए तो इसमें हम डालेंगे कटे हुए प्याज। फिर प्याज को हमें फ्राई करना है। मीडियम से लो फ्लेम पर आपको मसालों को भूनना है। प्याज जब ट्रांसलूसेंट हो जाए, यानी हल्का सा इसमें ब्राउन कलर आने लगे, तब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो बिल्कुल आधा छोटा चम्मच मैंने डाला है, थोड़ा सा डालना है, या फिर अदरक लहसुन आप कूट कर इसमें मिला सकते हैं।
और इसको हम पकाएंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए अच्छी तरह से। और जो हमने बारीक काट कर लहसुन डाला है ना, उसका फ्लेवर अलग से आता है, बहुत ही सौंधापन होता है। अभी देखिए प्याज थोड़ा और ब्राउन हो गया है, अदरक लहसुन पक गया है, तो इसमें मैंने टमाटर डाल दिया, साथ में हरी मिर्ची डाल देनी है। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालिए, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, मिर्ची एक छोटा चम्मच या उससे कम या जैसा तीखा पसंद करते हैं। और गरम मसाला क्वार्टर टी स्पून डालनी है, बहुत थोड़ा सा जाएगा मसाला इसमें। नमक डाल दीजिए स्वाद के अनुसार। और अब हम मसाले को थोड़ी देर भून लेंगे, ज़्यादा नहीं, आधा मिनट आपको भूनना है। इसके बाद इसमें हम पानी डाल देंगे। पानी डालकर मसालों को अब पकाना है हमें, ताकि मसाले पक जाएं और टमाटर भी हमारा साथ-साथ में गल जाए। मीडियम फ्लेम पर करके इसे ढक दीजिए और ढक कर इसे पकने दीजिए। बीच-बीच में चलाते रहें ताकि मसाले आपके बॉटम में जले ना। मसाला पक जाएगा तो एक अच्छी सी खुशबू तो आएगी ही, साथ ही तेल भी ये छोड़ देता है। और इसको थोड़ा सा मैश कर दीजिए, एकदम टमाटर हमारा मुशी हो गया है इस तरह से। अब इसमें हम मूंग को डाल देंगे और फिर इसमें मैंने डाला है एक मीडियम से थोड़ा बड़ा साइज़ का आलू। आप इसमें फूल गोभी है तो उसे भी काट कर डाल सकते हैं। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। साथ में मैं इसमें डालती हूँ थोड़े धनिया की पत्तियाँ, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इस तरह से आप डालकर ज़रूर देखिएगा। धनिया की पत्ती जगह या तो आप कसूरी मेथी थोड़ा सा डाल सकते हैं। और अब इसमें हम पानी डालेंगे। आधा कप मूंग है तो मैंने यहाँ पर पौने दो कप पानी डाला है। और अब इसे हम प्रेशर कुक करेंगे। इसे मैंने ढक दिया है। इसे और जल्दी पकाने के लिए ना आप इसमें गर्म पानी का इस्तेमाल करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। लो फ्लेम पर एक विजिल आने दें, गैस को बंद कर दें और अपने आप इसका प्रेशर निकलने दें। इसके बाद आप ओपन करके देखेंगे तो आपका मूंग एकदम गल चुका होगा, आलू भी एकदम पक चुका होगा। देखिए कितना सुंदर सा हुआ है। अगर आप इसको थोड़ा और पतला करना चाहते हैं तो इसके ऊपर थोड़ा सा गर्म पानी डाल सकते हैं या फिर आप ऐसे ही रहने दें। इसके ऊपर थोड़ा धनिया पत्ती डालिए और एक से दो बड़े चम्मच देसी घी डाल दीजिए। और ये मूंग की डिश आपकी तैयार हो गई है। बहुत टेस्टी होती है, बहुत हेल्दी है, कम तेल कम मसाले में तैयार होता है। इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ सर्व करिए। देखिए बच्चे से बड़े सभी पसंद से खाएंगे। इस अकेले एक डिश में ना दाल और सब्जी दोनों के पोषक तत्व हैं और उनसे कहीं ज़्यादा इंटरेस्टिंग और डिलीशियस रेसिपी है। और इसे बनाने के लिए ना तो बहुत मेहनत करनी है, ना तो बहुत टाइम कंज्यूम होता है। तो एक बार इस रेसिपी को बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक भी ज़रूर कर दें, अपने फ्रेंड्स फैमिली को ज़रूर शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। Thank you, bye bye.